Hello students, study medium channel में आपका स्वागत है। जो लोग BSc nursing and paramedical entrance exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें पिछले 10 सालों के सारे क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया जो आपके एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना अगर कर ले तो इससे बाहर नहीं पूछेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है वो कहाँ से आती है? ऑप्शन ए जल से, ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड से, ऑप्शन सी क्लोरोफिल से एंड ऑप्शन डी फास्फोग्लिरिक एसिड से। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जल से। प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो जल आती है उसका दो अणु जल को बीच से तोड़ा जाता है और बीच से तोड़ने पर जो ये टू एच टू ओ प्राप्त होती है इसका कार्बोहाइड्रेट में निर्माण में यूज हो जाता है और जो ये ऑक्सीजन प्राप्त होती है इसका कोई यूज नहीं होता है, इसको वायुमंडल में मुक्त कर दिया जाता है। ठीक है, तो जो ऑक्सीजन होती है वो जल से प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण होता है ऑप्शन ए न्यूक्लियस में, ऑप्शन बी माइटोकॉन्ड्रिया में, ऑप्शन सी क्लोरोप्लास्ट में, ऑप्शन डी परऑक्सीसोम्स में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी क्लोरोप्लास्ट में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक क्या है? Phosphoglyceric acid, option B starch, option C glucose and option D diphosphoglyceric acid. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्लूकोज। ठीक है, ग्लूकोज जो होता है वो प्रकाश संश्लेषण का प्रथम स्थिर यौगिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से, ऐसी जैविक क्रिया जिसमें शर्करा तथा वसा का ऑक्सीकरण होता हो तथा ऊर्जा मुक्त होता हो वो क्या कहलाती है? ऑप्शन ए श्वसन, ऑप्शन बी वाष्पोत्सर्जन, ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण एंड ऑप्शन डी किण्वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्वसन। ठीक है, श्वसन में क्या होता है? शर्करा तथा वसा का ऑक्सीकरण होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से श्वसन मापन यंत्र कहलाता है। Option A potometer, option B oxygenator, option C otometer and option D respirometer. तो श्वसन को मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D respirometer. Next question से कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है रसारोहण के अंतर्गत, ऑप्शन बी वाष्पोत्सर्जन के अंतर्गत, ऑप्शन सी प्रकाश संश्लेषण के अंतर्गत एंड ऑप्शन डी श्वसन के अंतर्गत। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो मुक्त होगी वो श्वसन के अंतर्गत मुक्त होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रात्रि में वृक्षों के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती, इसका रीज़न क्या है? ऑप्शन ए ये रात्रि के समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ऑप्शन बी ये रात्रि के समय ऑक्सीजन छोड़ते हैं, ऑप्शन सी ये रात्रि के समय ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों छोड़ते हैं एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ये रात्रि के समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इस वजह से सलाह नहीं दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन से एटीपी का फुल फॉर्म क्या है? Adenosine triphosphate, option B adenine triphosphate, option C adenosine diphosphate and option D adenosine tetraphosphate. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A adenosine triphosphate.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाक्सी श्वसन के अंतिम उत्पाद क्या होते हैं? पायरुविक अम्ल, option B ethyl alcohol, option C starch and option D शर्करा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इथाइल अल्कोहल। ये जो अनाक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद है ना वो इथाइल अल्कोहल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद क्या होते हैं? जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है उसका अंतिम उत्पाद क्या होगा? सी ओ टू प्लस जल, option B O two plus जल, option C C O two plus O two and option D ethyl alcohol. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है सी ओ टू प्लस जल, ठीक है, सी ओ टू प्लस जल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि में अधिक गहराई पर बोए गए बीज प्राय अंकुरित नहीं होते, इसका कारण क्या है? ऑप्शन इसमें वायु नहीं मिल पाती, ऑप्शन बी इन्हें नाइट्रोजन नहीं मिल पाते, ऑप्शन सी ये महान दबाव के अंतर्गत होते हैं एंड ऑप्शन डी इन्हें प्रकाश नहीं मिल पाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है इन्हें वायु नहीं मिल पाती और अंकुरण के लिए वायु बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से कोशिका के भीतर श्वसन का केंद्र होता है। ऑप्शन है राइबोसोम, ऑप्शन बी केंद्रक, ऑप्शन सी गोल्जी का एंड ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया ही श्वसन का केंद्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद क्या होता है? ऑप्शन है glucose, option B pyruvic acid, option C ethyl alcohol and option D carbon dioxide. तो ग्लाइकोलाइसिस का अंतिम उत्पाद क्या होगा? तो पायरुविक एसिड हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। ग्लाइको-, ग्लाइकोलाइसिस के अंतिम रूप से पायरुविक अम्ल का ही निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्न में से कौन सा एक पादप हार्मोन है? इंसुलिन, साइटोकाइनिन, एस्ट्रोजन या फिर thyroxine. Correct answer is option B cytokinin, ये एक पादप हार्मोन्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू फोर डी क्या है? ये पिछले साल पूछा भी गया क्वेश्चन है। कीटनाशक है, विस्फोटनाशक है, कवकनाशक या फिर खरपतवार नाशी है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी खरपतवार नाशी है, इसका नाम है टू फोर डी, ठीक है, ये खरपतवार नाशी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हार्मोन्स के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है यह एक विशेष कार्बनिक यौगिक है जो लघु मात्रा में वृद्धि एवं उपापचयी क्रियाओं को प्रभावित एवं नियंत्रित करते हैं। ऑप्शन बी इन्हें वृद्धि नियंत्रक पदार्थ भी बोला जाता है। ऑप्शन सी इनका प्रभाव विभिन्न सांद्रता और विभिन्न अंगों पर अलग अलग पड़ता है। एंड ऑप्शन डी उपरोक्त कथन सभी सही है। तो बिल्कुल हार्मोन्स के बारे में अगर बोला जाए तो यह एक विशेष प्रकार का कार्बनिक यौगिक होता है जो लघु मात्रा में वृद्धि एवं उपापचयी क्रियाओं को प्रभावित एवं नियंत्रित करती है। ये एक वृद्धि नियंत्रक पदार्थ भी होता है क्योंकि वृद्धि को कंट्रोल भी करती है एंड इसका प्रभाव विभिन्न सांद्रता और विभिन्न अंगों पर अलग-अलग पड़ता है। तो option D is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंडोल एसिटिक अम्ल क्या है? ऑप्शन ए एंजाइम से, ऑप्शन बी कवकनाशक, ऑप्शन सी अमीनो अम्ल एंड ऑप्शन डी ऑक्सीन है। तो ऑक्सीन का ही अन्य नाम होता है एंडोल एसिटिक अम्ल, ठीक है, ये बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट है ऑक्सीन से संबंधित कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए इसके कारण पौधे के शीर्ष प्रमुखता हो जाती है। ऑप्शन बी यह पत्तियों के विगलन को रोकता है। ऑप्शन सी यह खरपतवार को नष्ट कर देता है। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी।
तो ऑक्सीजन के बारे में अगर कहा जाए तो इसके कारण पौधे के शीर्ष की प्रमुखता हो जाती है, बिल्कुल सही है। यह पत्तियों के विगलन को भी रोकती है और ये खरपतवार को भी नाश करती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पादप हार्मोन के छिड़काव से अनिषेक फल प्राप्त किए जा सकते हैं? ऑक्सीजन, साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन या फिर एब्सिसिक एसिड। तो अगर आपको अनिषेक फल प्राप्त करना है तो आपको ऑक्सीजन का छिड़काव करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन्स जो है वो पादप कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ने के लिए प्रेरित करती है जिससे पादप की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है? साइटोकाइनिन, ऑक्सीजन, जिब्रेलिन या फिर एब्सिसिक एसिड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ठीक है।
वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड का शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.